जय हिंद दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट कब जारी होने वाला है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक फरवरी से लेकर के 12 फरवरी के बीच इंटर परीक्षा चला था और 14 फरवरी से लेकर के 22 फरवरी के बीच जो है मैट्रिक का परीक्षा चला था। तो बिहार बोर्ड जो है हर साल एक महीने के अंदर ही रिजल्ट जारी कर देता है, तो इस बार भी एक महीने के अंदर रिजल्ट जारी करने वाला है। तो बिहार बोर्ड की तरफ से अभी तुरंत जो है मैसेज आया है कि इंटर का रिजल्ट जो है 21 मार्च से लेकर के 25 मार्च के बीच में जारी कर दिया जाएगा और मैट्रिक का रिजल्ट मार्च के अंतिम सप्ताह यानी 31 मार्च से लेकर के 1 या 2 अप्रैल के बीच जारी कर देगा। तो यह जानकारी आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और बिहार बोर्ड इस बार 90% बच्चा को पास करने वाला है और लगभग जो है सभी बच्चे को मैट्रिक परीक्षा में इस बार पास करने वाले हैं बिहार बोर्ड। तो आप लोग भी आशा करता हूं कि अच्छा मार्क्स से पास होंगे और यदि आप लोग अच्छा मार्क्स से पास होंगे तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोग इंटर में कौन से सब्जेक्ट रखने वाले हो। तो इसी के साथ मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।